Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. पहले हमने देखा था कि कैसे हम डेटा को रीड कर सकते हैं, पर कई बार हमें डेटा मॉडिफिकेशंस की भी ज़रूरत होती है। जैसे हमने सीक्वल में हम सिंपल क्रिएट, अपडेट ऐसी इंसर्ट क्वेरी से कर सकते हैं, लेकिन XLS के लिए आपको एक्चुअल में डेटा को राइट करना है बिना क्वेरीज को यूज़ करे। वहाँ पर आप सिंपल डेटा राइट कर रहे हैं और वहाँ पर डेटा राइट करने के लिए आप फॉर्मेटिंग और कई सारे ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं। तो हम देखेंगे कि वो कैसे कर सकते हैं। पहले हमने डेटा रीड करना सीखा, अब हम राइट करेंगे। तो पहले तो शुरू से इसी file में मॉडिफाई करते हैं, या हम एक और file बना देते हैं जो सेम ऐसी होगी और हम उसकी कॉपी रख लेंगे। तो यहाँ पर एक file है टेस्टिंग XLS राइट बनाते हैं। तो हमने ये क्लास file बनाई और हम बिल्कुल सब सेम रखेंगे। यहाँ क्लास का नाम XLS राइट है। तो सबसे पहले ये file ऑब्जेक्ट अब हमें नहीं चाहिए, और ये जो पैरामीटर पास हुआ हुआ है ये file इनपुट स्ट्रीम का अब नहीं चाहिए। अब हमें file आउटपुट स्ट्रीम का पैरामीटर चाहिए और इसमें हम file को पास करेंगे। तो जो हमने file ली है वो ये है सैंपल XLS, वही वाली जो पहले हम यूज कर रहे थे। और इसमें हम file आउटपुट स्ट्रीम का ऑब्जेक्ट बनाएंगे, file आउट। और इसके बाद हम HSS वर्कबुक का हमने सिंपल वही किया। अब यहाँ पर हमें शीट गेट नहीं करनी है, अब हम शीट लेट से क्रिएट कर रहे हैं क्योंकि हम डेटा राइट कर रहे हैं। और इस शीट का नाम मैं दे देता हूँ शीट वन। आप चाहे तो कोई भी नाम दे सकते हैं जो आपको पसंद हो। और उसके बाद मैंने रो, एक रो का ऑब्जेक्ट बनाना है, लेट से रो वन ले लिया। और रो का हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम कह रहे हैं कि W sheet dot create row, और यहाँ हमने रो क्रिएट कर दी। ऐसे ही मान लो ए वन सेल है, हम सेल क्रिएट कर रहे हैं, तो row one dot create cell, और यहाँ पर भी हमने उसकी वैल्यू दे दी। और मैं कह रहा हूं कि सेल वन की एक हमने वैल्यू सेट करनी है, तो सेट गेट की जगह हम सेट यूज़ कर रहे हैं। पहले हम गेट कर रहे थे जब हम वैल्यू उठा रहे थे, तो अब हम सेट यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर जब हम सेट सेल वैल्यू यूज़ कर रहे हैं, कोई भी हम वैल्यू यूज़ कर सकते हैं, इंटीजर, ये लेट्स से मैं अभी के लिए सिर्फ स्ट्रिंग ले रहा हूँ, तो हाई यूज़ कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। और बाकी कोड को अभी मैं कमेंट कर देता हूँ, लेट्स से ये कमेंट कर दिया। और उससे बाद लास्ट में मैं लिखता हूँ workbook dot write file out आएगा यहाँ पे, जो हमारा file आउटपुट स्ट्रीम का ऑब्जेक्ट है। उसके बाद file out dot flush file out dot close, और उसके बाद मैं इसे एग्जीक्यूट करूंगा। और अपनी file को देखूंगा। तो सिंपल शीट वन में एक वैल्यू लिखी हुई है। ऐसे ही अगर मैं इसको क्लोज करना पड़ेगा, वरना ये एरर देगा कि ये ऑलरेडी इन यूज है शीट, या sorry XLS file test Selenium data. Let's say मैं ऐसे बनाता हूँ, इसे एग्जीक्यूट करेंगे और फिर file खोली हमने, तो मेरे पास ये आया, जो शीट का नाम है वो चेंज हो गया और वैल्यू सेम है। अब ऐसे वैल्यूज तो डिफरेंट डिफरेंट दे सकते हैं, मैं बुलियन, इंटीजर, स्ट्रिंग सब दे दूंगा, लेकिन अगर मान लो मुझे कि स्टाइल चेंज करना है, तो यहाँ पर मैं H S S F cell style का ऑब्जेक्ट बनाया और इस स्टाइल के ऑब्जेक्ट को let's say मैं इनिशियलाइज कर रहा हूँ। Let's say हम इसका नाम चेंज कर देते हैं सेल स्टाइल और वर्कबुक डॉट क्रिएट स्टाइल। अब मैंने इसका कुछ भी एक्शन परफॉर्म करवाना है, let's say set background fill background colour, और इसके बाद हम इसमें कलर डिफाइन करेंगे। तो यह H S S F colour dot जो भी आपका कलर है, let's say gold dot index, ऐसे डिफाइन कर सकते हैं। और भी ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, cell style dot set let's say foreground colour हम अब आ, करेंगे। तो यहाँ पर इसकी जगह हम करेंगे गोल्ड की जगह let's say green dot index. तो ये हमने एक्शन परफॉर्म करा। अब इसे फिर से एग्जीक्यूट करेंगे।
तो यहाँ पर कोई भी एक्शन परफॉर्म नहीं हुआ, क्योंकि हमने क्या किया था, हम जब यहाँ पर ये एक्शन परफॉर्म कर रहे हैं तो हमें क्या करना है, सेल स्टाइल, फिर बाद में cell A one dot set cell style, यहाँ पर हमें ये पास करना है। तो यहाँ पर कोई अभी चेंजेस नहीं है, तो यहाँ पर फिर से एग्जीक्यूट करना है इसे। और उसके बाद हमें चेंज नहीं दिखा क्योंकि हमने यहाँ पर ये गलत लिया है। इसको हम let's say change कर देते हैं सॉलिड फोरग्राउंड में H S F cell style के उसमें। तो यहाँ पर कोई इंडेक्स नहीं आएगा और फिर इसे एग्जीक्यूट करा हमने, फिर से कर देते हैं। और फिर अब हम यहाँ पर चेंजेस देखेंगे तो ये जो हाई हमारा डिफरेंट आ रहा था, बिना कलर के आ रहा था, ये चेंज हो गया कलर इसका। तो let's say हम इसे फिर से एक बार ही चेंज करते हैं। स्टाइल में हम क्या करेंगे, सॉलिड फोरग्राउंड था हमारे पास, अगर हम इसे हटा देंगे और एग्जीक्यूट करेंगे, ये हमारा ये है कलर, क्लोज करके फिर एग्जीक्यूट कराएँगे तो ये ऐसा आ रहा है। और जब मैं उसको अनकमेंट कर देता हूँ, सॉरी इसमें एक ये आएगा, और फिर मैं इसे एग्जीक्यूट कर रहा हूँ तो ये एरर दे रहा है क्योंकि हमारी ओपन थी XLS। फिर से एग्जीक्यूट करेंगे, एग्जीक्यूट किया और यहाँ पर ये पैटर्न चेंज हो गया, आपका कलर चेंज हो गया। इसके अलावा अगर मान लो आपको डेट राइट करनी है तो इसको अभी के लिए कमेंट करते हैं। Cell dot set value, set cell value में आप कैलेंडर या डेट दे सकते हैं, तो डेट का जो भी ऑब्जेक्ट आप चाहे वो पास कर सकते हैं। तो ऐसे आपने एक डेट ऑब्जेक्ट पास किया, इसको इंपोर्ट कर लिया आपने।
और उसके बाद आप इसको सेल स्टाइल ऑब्जेक्ट यहाँ बनाएँगे और यहाँ पर आप इसका डेट फॉर्मेट सेट करेंगे। तो यहाँ एच एस एस एफ का एक डेट फॉर्मेट होता है, तो डेट फॉर्मेट में get built in date format, यहाँ पर आप जो आप देना चाहे वो दे सकते हैं। Let's say मैं देता हूँ M D Y Y H M M, तो let's say मेरा डेट फॉर्मेट ये है। और उसके बाद आपका अभी भी डेट फॉर्मेट सेट नहीं हुआ क्योंकि आपने अभी सेल वन को आपने सेट स्टाइल नहीं कहा, सेट सेट स्टाइल, और यहाँ आप पास करेंगे अपने सेल स्टाइल को। तो यहाँ पर अगर आप इसे एग्जीक्यूट करवा रहे हैं तो यहाँ पर आपका डेट फॉर्मेट और स्टाइल सेट हो गया और आपने एग्जीक्यूट कराया। तो अब हम एक्सएलएस पे जाके देखेंगे तो मेरा एक डेट वैल्यू प्रिंट हो रही है। तो ऐसे ही आप डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज प्रिंट करा सकते हैं। तो अब एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि हमने कैसे यहाँ पर क्या-क्या ऑपरेशन परफॉर्म किए। हमने एक पहले रीड करते हुए जो हम कर रहे थे इनपुट स्ट्रीम से, अब हम वो file आउटपुट स्ट्रीम में यूज कर रहे हैं। एच एस एस एफ वर्कबुक में आप कोई पैरामीटर पास नहीं होगा और उसके बाद हम शीट क्रिएट करेंगे और नाम आप जो भी चाहे वो दे सकते हैं। रोज और सेल के ऑब्जेक्ट आपने क्रिएट किया रो, क्रिएट किया सेल। ये बात ध्यान रखिएगा कि जब आप रो क्रिएट कर रहे हैं तो वो शीट में हो रही है, तो हमेशा W sheet dot create row. ऐसे ही जब आप शीट क्रिएट कर रहे हैं तो वर्कबुक में हो रहा है तो वर्कबुक डॉट क्रिएट शीट, और सेल क्रिएट कर रहे हैं तो वो रो में हो रहा है तो रो डॉट क्रिएट सेल, और यहाँ पर आप जो भी इंडेक्स दे रहे हैं वो यहाँ आएगा। और उसके बाद आप वैल्यू सेट कर रहे हैं जो भी आपने देनी है, और उसके बाद आपने उसके स्टाइल सेट किए, आपने कलर के स्टाइल सेट किए, आपने डेट फॉर्मेट सेट की, और बाद में आप इसको राइट जरूर करें। और उसके बाद उसे फ्लश और क्लोज इसलिए किया ताकि file ओपन ना रहे, कनेक्शंस ओपन रहेंगे तो मल्टीपल फाइल्स के केसेस में बहुत प्रॉब्लम होगी। और ये सब होने के बाद आप जब एग्जीक्यूट करते हैं तो ये डेटा राइट हो जाता है। अगर आप चाहें तो इसमें आप सिमिलरली XSSF use करें हर जगह और XLSX files को हैंडल करें। और इसके अलावा अगर आप ये यूज कर रहे हैं कि मल्टीपल डेटा राइट करना है तो आप ऑफकोर्स आप आइटरेटर्स या फॉर लूप्स यूज करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर जब जीरो की जगह आई एक वैल्यू आएगी तो let's say integer i equal to zero, i smaller than five, i plus plus, यहाँ इंटीजर आएगा, टाइप हो गया।
और मैं यहाँ पर इसको कहूँगा कि ये राइट करो, और जो सेल है उसमें आई पास हो गया। और अब मैं इसे एग्जीक्यूट करेंगे तो हमने दोनों जगह आई पास करके जब एग्जीक्यूट किया तो यहाँ पर इसने मल्टीपल जगह पे ये वैल्यू प्रिंट कर दी। तो ऐसे राइट आपने कई जगह पर देखा होगा कि ये वैल्यूज राइट हो गई। तो अगर आप यहाँ पर रोज में मान लो कि आई लेते हैं लेकिन सेल में ज़ीरो लेते हैं कि वो हर रो में प्रिंट होना चाहिए, रो आपकी चेंज होना चाहिए और सेल आपका ज़ीरो रहे, सॉरी ये पहले खुली हुई XLS, और फिर एग्जीक्यूट करेंगे तो आपका ये ऐसे प्रिंट हो गया। और ऐसे अगर आप और भी वैल्यूज चेंज करना चाहते हैं, कहीं पर राइट करना चाहते हैं, तो आप वैसे कर सकते हैं। ऑफ कोर्स आप इनमें पहले की तरह आइटरेटर्स और वाइल लूप्स भी यूज कर सकते हैं। ये बस एक एग्जांपल था फॉर लूप का जो मैंने आपको बताया कि आप सिर्फ एक नहीं मल्टीपल वैल्यूज राइट कर सकते हैं, और स्टाइल आप स्टाइल के ऑब्जेक्ट्स डिफरेंट रख सकते हैं और उसमें पास कर सकते हैं। सो, अभी के लिए इतना ही। Thank you.